हेलो प्यारे बच्चों, नमस्ते। मैं हूं आपका बड़ा भाई Ajit Lulla सर। बच्चों इस वीडियो में ना आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। छोटा सा वीडियो है, पाँच सात मिनट में बहुत इंपॉर्टेंट Physics की बातें करने वाले होंगे हम। और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Physics के High Weightage Topic कौन से हैं और क्या मिनिमम हम कवरेज करके जाएं कि Physics में 100 से 120 मार्क्स कंफर्म्ड हो जाए NEET 2023 में। बच्चों पता है, अगर आप बोलते हैं ना कि Physics बहुत कठिन है, अगर आप बोलते हैं ना कि Physics बहुत दुखदाई है, बहुत दुख देता है हमें, बहुत संघर्ष करता है, अगर आप बोलते हैं ना कि Physics वो सब्जेक्ट है जो हमारे लिए मेक और ब्रेक हो सकता है, आ गया तो बहुत ऊंचाई पे पहुंच जाएंगे, नहीं आया तो क्या पता कहाँ तक जा पाए, तो मैं आपकी बात बिल्कुल समझ सकता हूँ। Physics की कठिनाई को ना मुझसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। आपको एक छोटा सा किस्सा मैं आपके सामने शेयर करूंगा। मैं जब 11th class में आया था ना तैयारी करने, तो पता है आपको कोचिंग में Physics का मेरा पहला जब टेस्ट हुआ था ना नेगेटिव मार्किंग के साथ, तो जरा गेस करके बताओ कि Physics में मेरा स्कोर क्या रहा होगा। सिर्फ Physics में पता है क्या रहा था? गेस करो। जब मैं उनको बताता हूँ ना मैंने पास आउट कहाँ से किया, मेरा कॉलेज कौन सा है बच्चों को, तो बच्चे बोलते हैं आपने 100% स्कोर किया होगा, 90% स्कोर किया होगा, 75-80% स्कोर किया होगा। हकीकत यह है कि मेरा Physics में पहला टेस्ट था कोचिंग में और मेरा उसमें स्कोर था माइनस वन। सही सुना है आपने, चौको मत, माइनस वन। तो मैं आपकी पूरी बात समझ सकता हूँ कि मैं वो फील कर सकता हूँ आपका दर्द ना Physics के लिए, जो Physics से देख के दूर भागने वाला दर्द होता है ना, मैं फील कर सकता हूँ। मैं भी एक टाइम पे वैसा ही था, माइनस वन। लेकिन क्या हमारे पास कोई चारा है Physics को छोड़ देने का, सिर्फ बायो और केमिस्ट्री पढ़ने का? क्या इससे हमें वो टॉप कॉलेज मिलेगा भारत का? क्या इससे हम अपने माँ बाप का सपना पूरा कर पाएंगे? नहीं, चारा नहीं है छोड़ने का, रास्ता तो ढूंढना पड़ेगा। मैंने भी ढूंढा, काफ़ी संघर्ष करी, बट हमें ये तरीका मिला कि Physics को पढ़ना कैसे चाहिए। Physics को अगर हम खुश होके जुनून के साथ, दिल के साथ, प्यार से पढ़ें, डूब के पढ़ें, Physics से मोहब्बत हो जाती है बच्चों। Physics फिर आपको आपकी टॉप रैंक दिलाएगा। बच्चों मैं हूं Ajit Lulla सर। एक छोटा सा मैं आपको इंट्रोडक्शन दे दूं आपके लिए, ठीक है। जो भी बच्चे आज मुझे पहली बार देख रहे होंगे, काफ़ी सारे बच्चे होंगे जो मुझे पहले से पढ़ते होंगे, Unacademy पे आप प्लेटफॉर्म पे सर्च करोगे तो मैं आपको काफ़ी जगह मिल जाऊंगा। बट हाँ, जो भी बच्चे आज मुझे पहली बार देख रहे हैं उन सब बच्चों को एक इंट्रोडक्शन दे दूँ। मेरा नाम है प्यारे बच्चों Ajit Lulla सर। मैंने B.Tech किया है IIT Bombay से और मैंने अपने टाइम स्कोर करी थी rank all India rank top 500 में 490 रैंक JEE exam में। बच्चों पता है आपको, माइनस वन से IIT Bombay जाने के सफ़र में ना सबसे बड़ा जो मेरा ब्लॉकेज था वो फिजिक्स ही था। और पता है जब मेरी ना टीचर अच्छे मिले, पढ़ाना सिखाया, कैसे झूम के मस्ती से दिल से प्यार से फिजिक्स को पढ़ाते, फील करके फिजिक्स पढ़ाने वाले टीचर मिले और फिजिक्स सीखते गए सीखते गए और बाद में मेरे फिजिक्स के कारण भी ये रैंक हासिल कर पाया और IIT Bombay जा पाया। फिर पता है जब मैंने ना तभी सोच लिया था यार पढ़ने पढ़ाने से बेहतर और कुछ है ही नहीं जीवन, बेस्ट काम होता है ये शिक्षा लेना, शिक्षा का ज्ञान प्रदान करना, this is the best thing in the world. ये आप जब बहुत बड़े हो जाओगे ना तब सोचो। और उससे भी बेहतर होता है डॉक्टर बन के समाज की सेवा करना। तो मैंने उस टाइम पे सोच लिया था ना कि यार टीचिंग फील्ड में जाएंगे। और जब मैं पढ़ाने आया था ना तो मेरे से पूछा गया था कि आपको कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाना है। तो क्योंकि मैंने IIT Bombay से पास आउट किया, मैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सब पढ़ा सकता था। मेरे से पूछा गया क्या पढ़ाओगे, मैंने चुना फिजिक्स को, क्योंकि ये वही सब्जेक्ट है बच्चों जिसने मुझे सबसे ज़्यादा दुख दिया था। और मैंने तब प्रण ले लिया था ना कि बच्चों का दुख दूर करूंगा मैं, बच्चों का संघर्ष दूर करूंगा। और मैं तब से फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ, काफ़ी साल हो चुके हैं, बारह साल हो चुके हैं अब फिजिक्स पढ़ाते पढ़ाते। मैं इससे पहले काफ़ी बच्चों को ऑनलाइन ऑफलाइन पढ़ा चुका हूँ। इससे पहले मैं एल एन में था, इंदौर में, बहुत टॉप रैंक वहाँ पे रिजल्ट हमने प्रोड्यूस किए जेई neet में। हमने करीब करीब दो लाख से ज़्यादा बच्चों को मैं ऑनलाइन ऑफलाइन पढ़ा चुका हूँ। और बच्चों हाईएस्ट रैंक जो मैंने neet में प्रोड्यूस की है वो ए आर सेवन संगीत राठी दो हज़ार अट्ठारह में। और भी बहुत सारे हैं, बहुत सारे बच्चों को हमने पढ़ाया है, मेंटर किया है। तो एक छोटा सा किस्सा है ना, मतलब मेरे जीवन का, माइनस वन से IIT Bombay और फिजिक्स के साथ प्यार हो जाना, फिजिक्स के साथ डेवलप हो जाना। तो बच्चों वही मैं आपके साथ अब करने वाला हूँ इस चैनल पे, आप लोगों के साथ एक्सट्रीम मेहनत करेंगे, आपके साथ एक्सट्रीम मेहनत करेंगे, पूरे जुनून के साथ लगे रहेंगे आपके साथ। और प्यारे बच्चों ठीक है, आ जाते हैं जल्दी से फटाफट आपको मैं चैप्टर्स बता दूं कि कौन-कौन से वो चैप्टर्स हैं जिन पे अब हम काम करने वाले हैं। कल सुबह सात बजे से अपना अलार्म सेट कर दीजिए, अपना दिन सेट कर दीजिए। सुबह उठते से उस चीज़ को सुधारेंगे जो चीज़ सबसे बड़ी ब्लॉकेज बनी हुई है जीवन में, डॉक्टर बनने के लिए, neet में टॉप रैंक लाने के लिए, और वो बाधा को हम रिवर्स कर जाएंगे और उस वीकनेस को बनाने वाले हैं अपनी स्ट्रेंथ। बच्चों ये वो ट्वेल्थ के टॉपिक से जो High Weightage है, आपको पता ही है। मॉडर्न फिजिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, रे ऑप्टिक्स वेव ऑप्टिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, करंट इलेक्ट्रिसिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, और क्योंकि ग्रेविटेशन इलेक्ट्रो काफ़ी मैच होता हुआ है इसलिए ग्रेविटेशन को भी मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट और सेमीकंडक्टर्स, ये आपके बहुत High Weightage Topics हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो चार से पाँच सवाल यहाँ से आपको मिलते हैं, चार से पाँच सवाल यहाँ से आपको मिलते हैं, इस दोनों यूनिट को मिला के चार से पाँच सवाल मिलते हैं, इससे तीन सवाल के आसपास आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे तीन से चार सवाल आपको मिल सकते हैं। ये पेज आपके सामने बहुत इंपॉर्टेंट पेज है, इन टॉपिक्स को लिखो अपने पास पेज में लिख के और दीवार पे चिपका दो हमेशा अपनी आंखों के सामने कि ये टॉपिक जरूर करके जाओ। और दो छोटे-छोटे बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर्स हैं। ई एम वेव्स और एसी, ये छोटे चैप्टर्स हैं, ये हाई वेटेज नहीं है, लेकिन इसको यहाँ पे क्यों बता रहा हूँ मैं, क्योंकि these are small chapters, easy chapters, तुरंत कर सकते हैं, एक दो दिन में ये चैप्टर खत्म करके अपना स्कोर बूस्ट कर सकते हैं। तो बच्चों ये आप स्क्रीन अच्छे से सेव कर लीजिए। अब आते हैं हम इलेवेंथ के वो टॉपिक्स पे। इलेवेंथ के टॉपिक्स अभी मैंने हाई वेटेज में कम रखे हैं क्योंकि अभी हम पहले ट्वेल्थ के हाई वेटेज टॉपिक्स कर रहे होंगे ज़्यादा से ज़्यादा। आ जाओ जल्दी से। इलेवेंथ में हम यूनिट डायमेंशन काइनेमेटिक्स और हीट एंड थर्मोडाइनमिक्स पे बहुत फोकस करने वाले हैं और वेक्टर्स हमें आना चाहिए क्योंकि वेक्टर्स का इम्प्लीकेशन बाकी चीज़ों में भी होता है। अभी मैंने आपको यहाँ पे मैकेनिक्स का बहुत ही कम पोर्शन इन्वॉल्व किया। अगर आप हाई वेटेज यहाँ पे लिखोगे तो रोटेशन भी यहाँ पे आना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं अगर काफ़ी बच्चों का कुछ कुछ चीज़ें वीक रहती है, अगर उसको हटा भी दे, फ्लूइड्स को हटा दे, एस एच एम वेव्स को इंक्लूड कर सकते हैं अगर आप उसको थोड़ा सा कम भी रखो, तो ये टॉपिक्स जो आपके सामने बोर्ड पे है, अगर इनको बना ली अपनी स्ट्रेंथ, तो बच्चों आपको neet physics में 100-120 नंबर लाने में कोई कोई कठिनाई नहीं आएगी। और बच्चों आज से अपना ना नारा बदल दो, आज से आप सब ये कहोगे फिजिक्स आसान है। क्या कहोगे बच्चों? कमेंट करके हर बच्चा यहाँ पे लिखेगा और मैं वो हर कमेंट को पढ़ूंगा, हर कमेंट को रिप्लाई करूंगा, हर कमेंट को लाइक करूंगा और ये लिखी होगी कमेंट कि फिजिक्स इज इजी, फिजिक्स आसान है। यस, फिजिक्स आसान है, फिजिक्स इज इजी। अब आपके साथ हूँ मैं, आपका बड़ा भाई Ajit Lulla सर। काफ़ी आपके साथ मेहनत करेंगे और फिजिक्स को हम लेके जाएंगे आपकी वीकनेस से आपकी स्ट्रेंथ तक। तो फिजिक्स आसान है। ठीक है बच्चों, मैं चाहता हूं हर बच्चा कमेंट करके इसको बताए, क्योंकि ये कमेंट आपका माइंडसेट बदलने वाला है। ये कमेंट बच्चों आपका माइंडसेट बदलेगा। फिजिक्स आसान है, फिजिक्स आसान है, फिजिक्स आसान है, माइंडसेट बदल जाएगा। तो फिजिक्स का टीचर ना आपको Dracula type horror story type नहीं लगेगा, ठीक है। <laughs> अभी हम वहाँ पे गए थे ना ऑफलाइन, हमारे दिल्ली सेंटर्स पे ऑफलाइन, हम इंदौर सेंटर में Unacademy में पढ़ाते हैं, तो वहाँ पे ना ऐसे गए तो हमने पूछा कि फिजिक्स के टीचर कैसे लगते हैं आपको, हॉरर स्टोरी जैसे, बड़े बड़े दांत निकले हुए हैं, बड़े बड़े कान हैं, खून टपक रहा है। <laughs> ऐसा नहीं है बच्चों, फिजिक्स आसान है, पढ़ेंगे बहुत बेस्ट तरीके से। आपके लिए फिजिक्स आसान करना मेरी जिम्मेदारी होगी। आपको बस मेरे साथ जुड़ के रहना है, मेरे को पूरा सपोर्ट करना है, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूंगा। और ये जो हमारी टीम होगी, ये neet टॉपर्स की जो टीम होगी, ये लेके आएगी बेस्ट रिजल्ट्स। आप लोग गरिमा मैम के साथ पूरा बायो पढ़ रहे हो बहुत ही अच्छे से, शिद्दत से। गार्गी मैम बायो पढ़ा रही हैं आपको, नितेश सर केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, मैं भी आपके साथ अब फिजिक्स पढ़ाऊंगा इस चैनल पे। सुबह सात बजे से अलार्म सेट कर दीजिए, तैयार हो जाइए, क्योंकि अब जो जर्नी आपके जीवन में चालू होने वाली है वो जर्नी होगी आपके लाइफ टाइम की most productive journey. मिलेंगे कल सुबह सात बजे। Let's crack it, bye bye.